नमस्कार, मैं हूं आपके साथ pradeep azad और क्राइम सीरीज में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की सीरीज में एक कहानी से आपको रूबरू कराएंगे और ये कहानी काफी रोचक है। दरअसल कहानी तो यूं तो चोरी की है, लेकिन यहां लगता है कि जो पीड़ित थे, जो चोरी का शिकार हुए थे, शायद आज वो लोग काफी खुश होंगे और हो सकता है उनके दिलो दिमाग में, उनके जहन में ये भी हो कि क्या जोरदार चोरी है। अब कल्पना कीजिए कि अगर आपका लाखों का माल चोरी हो जाए और जब उस माल की बरामदगी हो तो उसकी कीमत करोड़ों में पहुंच जाए तो कैसा होगा। अब इसे आप चोरी कहेंगे या Investment? दरअसल पूरी कहानी जो है वो चोरी के मामले से जुड़ी हुई है, जहां पर चोरी की एक वारदात होती है, लाखों का माल चोरी होता है। लाखों का माल चोरी होने के बाद जब बरामदगी होती है तो कहानी कुछ और होती है, लेकिन हम आपको सिलसिलेवार बताते हैं। दरअसल एक ऐसा मामला सामने आया है mumbai में। असल में करीब 22 साल पहले चोरी के कुछ समय बाद ही पुलिस ने चोरी हुआ सामान बरामद कर लिया था। यानी 22 साल पहले mumbai में चोरी की एक घटना हुई। चोरी की घटना होने के बाद कुछ समय बाद पुलिस ने वो मामला, जो माल था वो बरामद कर लिया, लेकिन कुछ कानूनी उलझने ऐसी रही कि जो माल बरामद हुआ था, चोरी गया माल जो पुलिस ने बरामद किया था, वो पीड़ित परिवार तक, पीड़ित लोगों तक नहीं पहुंच पाया। अब कोर्ट ने फरियादी के पक्ष में अंतिम फैसला सुनाया है और दरअसल यहां फेमस फैशन ब्रांड है एक, Charagh Din के मालिक अर्जुन दासवानी के घर से 1998 में, साल 1998 में एक गोल्ड कॉइन, दो गोल्ड ब्रेसलेट और 100 ग्राम और 200 ग्राम मिलीग्राम वजन की दो सिल्लियां चोरी हुई थी। जेवरात का सामान था। तब इनकी कीमत थी लगभग 13 लाख रुपए। अब अर्जन दासवानी के कोलाबा स्थित घर पर यह चोरी की जो घटना हुई थी, ये हुई थी 8 मई 1998 को। यहां पर चोरों ने कहे, लुटेरों ने कहे, सबसे पहले जो गैंग, वहां पर गैंग के लोग पहुंचे थे, उन्होंने धारदार हथियार के बल पर पहले वहां के सिक्योरिटी गार्ड को जख्मी किया, उसे घायल किया और फिर पूरे दासवानी परिवार को बंधक बना लिया गया। उनसे तिजोरियां जो वहां उन लोगों की थी, उनकी चाबियां लेकर और ये गोल्ड वहां से लूटा गया था। दरअसल इसे लूटना कह सकते हैं।
अब इस घटना के कुछ ही दिनों बाद पुलिस ने 3 बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया, यानी जो 3 आरोपी थे उन्हें अरेस्ट कर लिया गया और तीनों को साल 1999 में सजा भी हो गई थी। गिरफ्तार आरोपियों के पास से चोरी का कुछ सोना बरामद भी हुआ था और इस मामले में 3 अन्य आरोपी हालांकि अभी भी फरार हैं, लेकिन ऐसे में उनकी गिरफ्तारी नहीं होने तक कोर्ट ने जो सोना पुलिस कस्टडी में रखने का आदेश दिया था, जो सोना गिरफ्तार आरोपियों से पुलिस ने बरामद किया था। अब हालांकि फरार आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने पर फरियादी ने सोना वापस दिलाने की अपील की थी, कोर्ट से दरखास्त की थी यहां पीड़ित परिवार ने कि भाई हमें हमारा जो चोरी गया सोना है वो वापस दिलवाया जाए। यहां पर राजू दासवानी ने इस संपत्ति से जुड़े, जो उनके बेटे बताए जाते हैं, राजू दासवानी ने इस संपत्ति से जुड़े दस्तावेज कोर्ट में पेश कर दिए, यानी तमाम बेल वगैरह फाइलें जो भी उन गहनों से, उन जेवरातों से, उन गोल्ड से जुड़ी हुई थी, तमाम दस्तावेज कोर्ट में पेश कर दिए और जिसके आधार पर इस बात की पुष्टि हुई कि जो भी ये माल गया, जो भी ये सोना जो चोरी हुआ था, ये उन्हीं का है। अब कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि इस संपत्ति को पुलिस कस्टडी में रखने का कोई मतलब नहीं है। 2 फरार आरोपियों की गिरफ्तारी में इतने सालों में कोई प्रगति नहीं हो पाई, यानी यहां पर पुलिस को सीधी कोर्ट की चुनौती। अब कोर्ट ने कहा कि अगर कोई शिकायतकर्ता अपनी संपत्ति वापस लेने के लिए सालों साल तक इंतजार करता रहेगा तो क्या यह न्याय का मजाक और कानून की प्रक्रिया का दुरुपयोग नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अब राजू की कनाडा और अमेरिका में रहने वाली बहनें, उन्होंने भी अपनी संपत्ति की कानूनी वारिस थी जो उन्होंने अपने भाई को गोल्ड दिए जाने पर अनापत्ति प्रमाण पत्र पेश कर दिया जो कोर्ट में दाखिल होना था। चूंकि उस संपत्ति पर राजू की जो दोनों बहनें थी उनका भी मालिकाना हक था और उसी से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी यहां पर कोर्ट में राजू ने पेश कर दिया। अब मजे की बात यह कि इन 22 सालों में इस सोने की कीमत बढ़कर 8 करोड़ रुपए हो गई, यानी 13 लाख का जो सोना 22 साल पहले चोरी हुआ था और उसके बाद जब वो पूरा सोना, चोरी गया माल, गोल्ड, जेवरात जितने भी थे, वो जब कोर्ट के बीच में, कोर्ट के आदेश के बाद जब पुलिस ने इस पीड़ित परिवार को दिए तो उनकी कीमत पहुंची 8 करोड़ रुपए। सोने को पुलिस ने चोरों से तभी बरामद कर लिया था, लेकिन कानूनी पचड़ों के कारण यह सोना परिवार को नहीं मिल पाया और अब जाकर कोर्ट ने इस मामले पर अपना आखिरी फैसला सुनाया है।
आपने Charagh Din नामक फैशन ब्रांड का नाम जरूर सुना होगा और फैशन इंडस्ट्री में एक जाना पहचाना नाम है। और दरअसल यह सोना इसी कंपनी के मालिक का था। सत्र न्यायाधीश यूजे मोरे ने अभी कुछ दिन पहले ही सोने के असली मालिकों को वापस सोना करने का फैसला सुना दिया। और इस खजाने में आपको बताएं कि इस खजाने में रानी विक्टोरिया की तस्वीर वाला एक सोने का सिक्का, 2 सोने के कंगन, 1300 ग्राम और 200 मिलीग्राम वजन की 2 सिल्लियां भी थी, यानी जिनकी 22 साल पहले कुल कीमत लगभग 13 लाख रुपए थी, जो अब बढ़कर 8 करोड़ रुपए यहां पर हो गई है। और यहां पर राजू दासवानी को सारा जो गोल्ड था, जो जेवरात थे, वो सौंपे गए। दरअसल लोक अभियोजक और कोलाबा पुलिस ने उन्हें कहा कि कुछ शर्तों के अधीन संपत्ति वापस करने में कोई आपत्ति नहीं है। और आखिरकार राजू दासवानी ने इस संपत्ति से जुड़े तमाम दस्तावेज जब कोर्ट में पेश किए और इस बात की पुष्टि हो गई कि सोना उन्हीं का है और ये सोना उन्हें सौंप दिया गया। यानी आप कल्पना कीजिए कि 22 साल पहले जो चोरी हुआ था माल, आज उसकी कीमत 8 करोड़ रुपए हो गई। लेकिन सबसे बड़ी बात कि इतने लंबे समय तक कानूनी प्रक्रियाओं के उलझनों के चलते वो सामान, वो चोरी गया गोल्ड, वो चोरी गए जेवरात पीड़ित परिवार को अब जाकर मिल पाए हैं। बहरहाल आज के इस पेशकश में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।